तो हेलो दोस्तों, मैं हूं Rajveer Sagar, multi brand two wheeler technician, और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel A R V brothers. ये स्कूटी है मेरे पीछे देख रहे हो, ये है Electric scooty PURE EV की, और ये चल चुकी है 11,000 किलोमीटर, यानी 10,000 से ज़्यादा चल चुकी है। ये अब देखो, काफ़ी सारे लोगों का मन में विचार होता है कि Electric scooty पे जाना है या नहीं जाना है, पेट्रोल वाली स्कूटी लेनी है नहीं लेनी है। आज की डेट में पेट्रोल इतना ज़्यादा महंगा हो गया है कि भाई मेरा भी खुद पर्सनली मन करता है कि मैं Electric scooty लूँ। पर ये जिस भाई की स्कूटी है ना, उनसे बड़ी टाइम निकाल के उन्होंने बोला है कि मैं टाइम निकाल के आपको बताऊँगा सारी बातें, और अभी उनको मैं बुलाऊंगा और आपसे डिस्कस कराऊंगा आपके सामने कुछ ऐसे सवाल जो मेरे मन में भी आते हैं और आपके मन में भी आते होंगे। और ये जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है कि ग्यारह हज़ार किलोमीटर का जो सफ़र रहा है जीरो से लेकर ग्यारह हज़ार का, वो कैसा रहा है, किन किन परेशानी का सामना करना पड़ रहा है और क्या क्या सामान इसमें चेंज करा दिया है हमने अभी तक, कितना पैसा इसमें लगाया है। अगर कंपनी चार सर्विस फ्री दे रही है तो वाकई में फ्री होती है या नहीं होती है, या पैसा लगता है सर्विस पर। जैसे नॉर्मल स्कूटी का होता है ना, पेट्रोल के स्कूटियों में अगर हम सर्विस कराना चाहते हैं तो काफ़ी पैसा लग जाता है हमारा। फ्री सर्विस के नाम पर भी हमें हज़ार पंद्रह सौ रुपये देने ही पड़ जाते हैं। तो ये चीज़ इसमें है या नहीं है, ज़्यादा देरी ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बुलाते हैं जितेंद्र जी को, जो हमारे साथ इन्होंने आज मौका दिया है हमें अपने साथ टाइम में लेने का, ठीक है, वीडियो मतलब बनाने का। पब्लिक आपको देखना चाह रही है, काफ़ी सारे क्वेश्चन आपसे करने हैं। तो कैसे हो सर आप? तो ये हैं जितेंद्र जी और ये है इनकी Electric scooty.
बस बढ़िया सर एकदम।
तो सोचा आपके साथ शेयर करें कुछ सारे जो उनके आपके मन में सवाल होते हैं ना वो, और मेरे मन में भी है वो सवाल शेयर करते हैं। फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो ये जो इलेवन थाउजेंड का सफ़र है आपका कैसा रहा है, मतलब कैसे चला दी इतनी गाड़ी, मतलब कैसे कुछ?
सर बहुत अच्छा रहा और मैं डेली इसको लगभग सेवेंटी एटी किलोमीटर चलाता हूँ। बीच में कई बार कार चलाता हूँ तो ये खड़ी भी रहती है। सिक्स मंथ हो चुके हैं इसको और ये इलेवन नाइन हंड्रेड चल चुकी।
अच्छा अच्छा, ये तो बहुत अच्छी बात है। अ, इससे पहले कोई स्कूटी आप इस्तेमाल करते थे क्या?
जी मैं पेट्रोल वाली स्कूटी और बाइक यूज़ करता था, पर उसमें मेरे को हर दूसरे दिन पेट्रोल पंप पे जाना पड़ता था और अप्रोक्स मेरे सात हज़ार रुपये का पेट्रोल हर महीने का लगता था, बिल्कुल ईमानदारी की बात।
<laughs> ओ भाई साहब, मतलब ये कि इसी कारण की वजह से,
और ये लेने के ये लेने के बाद में मैंने अभी इसमें थर्टी सिक्स थाउजेंड तो सेविंग कर
क्या बात है, थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ सेविंग कर ली, क्या बात है। और जैसे कि आप ये जो स्कूटी है आपने इलेवन थाउजेंड चलाई है और ये एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है सर का। तो एक छोटा सा क्वेश्चन है जो आपसे मेरे को डिस्कस करना है, ये गाड़ी एक्चुअली में एक दिन में कितने किलोमीटर चला लेते हो आप अप्रॉक्सीमेटली?
सर इसको वैसे तो मैं सिक्सटी सेवेंटी तो रोज़ ही चलता हूँ, किसी किसी दिन मैंने इसको हंड्रेड प्लस भी चलाया है।
हम्म। अरे क्या बात है, एक मतलब हंड्रेड किलोमीटर एक दिन में, क्या बात है।
जी बिल्कुल।
और ये चल जाती है तो थकान वकान नहीं होती आपको?
जी बिल्कुल चल जाता। कुछ नहीं सर, वो पेट्रोल वाली से और इजी है ये।
<laughs> ओके। अच्छा, वैसे सबसे ज़्यादा इस स्कूटी को आप किस फील्ड में यूज़ करते हो, मतलब किस तरीके से आप यूज़ करते हो?
सर वैसे तो मैं सभी काम इसी से करता हूँ, बाकी मैं मेरी फील्ड का काम है वो इससे ज़्यादा करता हूँ।
ओके, और चलाने के मामले में आप सबसे ज़्यादा मोड कौन सा इस्तेमाल करते हो?
सर वैसे तो ट्रैफिक के हिसाब से चलाना चाहिए फर्स्ट सेकंड थर्ड, बाकी मैं सेकंड नंबर का मोड ज़्यादा यूज़ में लेता हूँ।
सेकंड मोड, मतलब ये कि भाई सेकंड मोड में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, स्कूटी को चलाते हैं, रनिंग होती है उसमें।
जी।
अच्छा, सेकंड मोड में रनिंग एकदम स्मूथ होती है या फिर वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद है वाकई में।
स्मूथ होती है। सर वो एक तो स्पीड उसमें लिमिट है 45 किलोमीटर तक स्पीड चलती है उसमें तो ट्रैफिक कैसा भी हो अपन चला सकते हैं।
हम्म।
अपन थर्ड में चलाएंगे तो 60 तक चलेगी, हो सकता है अपने को ब्रेक भी ज़्यादा यूज़ में लेना पड़े, इसलिए।
ओके। सेवेंटी भी हो जाए। अच्छा। तो ये सिंगल चार्ज पर कितने किलोमीटर चल जाती है?
सर सिंगल चार्ज पे मैंने इसको 109 किलोमीटर चलाया हुआ है।
सौ किलोमीटर से भी एक्स्ट्रा एक सिंगल चार्ज पे 109 किलोमीटर चल जाती है।
एक सौ नौ एक सौ नौ चलाई हुई है मेरी ये, और सौ के ऊपर तो मैंने कई बार चलाई।
क्या बात है मैं मतलब होता है ना जैसे कि लोगों के मन में ना वहम बना हुआ है आजकल कि Electric scooty इतनी नहीं चलती कि बस आप सब्जी वब्जी लेने जा रहे हो उतनी ही चलेगी, इससे ज़्यादा नहीं चलेगी। अच्छा सर एक बात आपसे पूछना चाहूँगा एक और, ये जो स्कूटी है जिस दिन आपने शोरूम से ली थी तो आपको कुछ लोग हैं जिन्होंने मना भी किया था, मना भी किया होगा, ऐसी बात नहीं है, तो आपको रोका भी होगा?
जी बिल्कुल, कई जी कई सारों ने बोला था कि अपन सौ किलोमीटर के आसपास चलाएंगे, कभी ज़्यादा भी चलना होता है तो ये चलेगी कि नहीं चलेगी। तो मैंने बोला सर एक बार तीन चार महीने वो पेट्रोल स्कूटी भी चला ली है, एक बार PURE EV की भी लेके देखते हैं कैसे चलती है। तो चलाने के बाद में बहुत ही अच्छा लगा सर।
मतलब ये कि ये स्कूटी लेके काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट फील करते हो। अगर बैलेंसिंग की बात की जाए तो उसकी बैलेंसिंग कैसी रहती है अगर आप सेकंड मोड में चलाते हो तो?
जी जी सर बहुत जी बिल्कुल अच्छी बैलेंसिंग रहती है। वैसे डबल सवारी में भी मैंने काफ़ी चलाई है इसको, और आगे लोड भी रहता है, कई बार पचास किलो सत्तर किलो वज़न आगे रख के भी चलाया हुआ है सर।
ओके। अरे क्या पता, मतलब पचास किलो आगे वजन रख लिया और उसके बाद गाड़ी चला रहे हो तो वो सेकंड मोड में फर्स्ट क्लास चलती है, वहाँ पे थर्ड मोड की जरूरत नहीं पड़ती।
जी बिल्कुल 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 सर। फर्स्ट में भी चल जाती है सर, ऐसा नहीं है, फर्स्ट में भी थर्टी फाइव की स्पीड पकड़ती है।
अरे क्या बात, फर्स्ट में थर्टी। और ये कितने टाइम हो गया आपको इसके लिए हुए?
सर ये मैंने इकतीस अगस्त को लिया था तो छः छः सवा छः महीने हो गए हैं लगभग।
मतलब साढ़े छः महीने सात महीने मान लेते हैं, सात महीने में उन्होंने इलेवन थाउजेंड किलोमीटर चलाई, जो कि नॉर्मली अगर बात की जाए पेट्रोल स्कूटी से कंपैरिजन में आती है, क्योंकि पेट्रोल स्कूटी बंदा लेगा तो वो भी इतनी चल जाती है आराम से, है ना, इतनी तो चली जाती है।
जी जी।
बाकी अगर बात की जाए, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, और होता क्या ना जब हम स्कूटी परचेस करते हैं, चाहे वो कोई सी भी स्कूटी हो, मैं इसकी बात कर रहा हूँ प्योर इलेक्ट्रिक वी की स्कूटी की बात कर रहा हूँ, तो देखो सर सर्विस भी कराने आपको जाना होता होगा, तो सर्विस कराने जाते हो जब इसके सर्विस सेंटर में, तो वहाँ का एक्सपीरियंस कैसा रहता है आपका सर्विस सेंटर को लेकर?
सर सर बहुत ही शानदार रहा है, और जब भी मैं इसको सर्विस के लिए लेके जाता हूँ तो ज़्यादा से ज़्यादा दो घंटे के अंदर मेरे को स्कूटी सर्विस करके वो दे देते हैं, कॉल कर देते हैं आपकी स्कूटी रेडी है।
और सर्विस आप जब कराने जाते हो तो सर्विस की, जब ये सर्विस की रिक्वायरमेंट मांगती है गाड़ी, तो उस सिचुएशन के दौरान आपको मतलब जैसे उस स्कूटी की अगर बात की जाए, इस वाली स्कूटी को जैसे मान लो सर्विस सेंटर आप लेके जा रहे हो, और तो आपको वहाँ पे वेट करना पड़ता है या फिर आपको छोड़ के जाते हो स्कूटी को?
जी। नहीं सर, वहाँ पे जाने के बाद में जैसे दो घंटे बाद में अपनी स्कूटी तैयार हो जाती है, और मैं वैसे सुबह सुबह ही जाता हूँ साढ़े दस ग्यारह बजे, तो शोरूम खुलता है, जाते ही नंबर आ जाता है, ऐसा कुछ वेटिंग का ऐसा कुछ नहीं।
ओके, मतलब ये कि सर्विस सेंटर में आराम से इनका नंबर आ जाता है और सर्विस कराने जब ये जाते हैं तो आराम से इनका कितना खर्चा बैठ जाता है अप्रॉक्सीमेटली सर्विस का?
बहुत हाँ कोई कोई दिक्कत चार सर्विस तो फ्री है सर।
अच्छा, मतलब अभी वो चार सर्विस फ्री चल रही है, तो अभी कितनी सर्विस करा चुके हो आप?
हाँ जी सर, अभी तीन करवा दी, एक सर्विस इसकी एक दो दिन बाद करवाने वाला हूँ। हाँ जी जी बारह से साढ़े बारह पे चौथी सर्विस होती है, जो एक दो दिन बाद में नंबर बारह हज़ार से साढ़े बारह हज़ार किलोमीटर के बीच में चौथी सर्विस चौथी सर्विस वो फ्री है सर।
अरे क्या बात है, एक दो दिन बाद आपकी सर्विस मांगेगी, मतलब ये जो, अरे क्या बात है, बारह से साढ़े बारह सौ। अच्छा, ये जो सर्विस चौथी सर्विस हो, ओके। अच्छा, अगर बात की जाए इसके मतलब खर्चे की, तो चार सर्विस जो आपने अभी तक कराई है, मतलब चौथी होगी, इन तीन सर्विस में कोई पैसा नहीं लगा आपका?
सर मेरा कुछ भी नहीं लगा अभी तक।
कंपनी कहती है ना फ्री सर्विस दे रहे हैं, चार सर्विस तो एक्चुअली में वो नीड उनकी फुलफिल होती है कंपनी की।
जी बिल्कुल बिल्कुल फ्री है। जी जी बिल्कुल फ्री है।
तो अगर बात की जाए आपने ये स्कूटी जब से खरीदी, जब से लेके आज तक कोई पैसा इसमें खर्च किया है क्या कोई एक्स्ट्रा?
जी बिल्कुल, एक रुपया भी खर्च नहीं हुआ।
एक रुपये बस सिंगल चार्ज करो और अपना सेट मामला, आराम से चार्जिंग स्टेशन मिल जाते हैं इसके आपको आपके सिटी में।
बस चार्ज करो चलाओ। बिल्कुल सर मैं वैसे तो घर से ही चार्ज कर लेता हूँ मैं मैं तो चार्जर रखो साथ में, कहीं से भी फाइव एम्पियर के सॉकेट में कहीं पे भी लगा के चार्ज करो।
अगर बाई चांस नीड पड़ती है तो हो जाता है आराम से काम। अरे क्या बात। अगर बात करें इसकी क्वालिटी की और इसकी परफॉर्मेंस की, सबसे ज़्यादा इस स्कूटी के अंदर आपको क्या पसंद आता है?
सर एक तो ये बहुत ही साइलेंट है, कहीं पे भी अपन सिटी में जाते हैं आवाज़ नहीं करती है, प्रदूषण भी नहीं करती है, और सबसे अच्छा ये है पेट्रोल पंप पे जाना ही नहीं पड़ता है।
<laughs> मतलब पेट्रोल डलवाने की झंझट ही नहीं है।
पैसा बचा पैसा बच रहा है इंसान का तो बहुत अच्छा है।
मतलब ये कि आने वाला जो फ्यूचर है इलेक्ट्रिक स्कूटी का, तो ये रेफर कर सकते हैं किसी को भी।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
अगर हम रेफर करने की बात की जाए अगर परिवार में, दोस्तों में, तो आप इसको किसको सजेस्ट करना चाहोगे? हाँ भाई ये स्कूटी आप तू ले ले यार, ऐसे करके कोई परचेज करना चाहोगे, किसी को सजेस्ट करना चाहोगे दोस्त के लिए?
सर सर दोस्त के लिए दोस्त के लिए जी।
अभी वो दोस्त जो है वो इलेक्ट्रिक स्कूटी चलाते हैं या फिर
नहीं वो अभी पेट्रोल वाली गाड़ी चलाते हैं।
तो आपको देखते होंगे इलेक्ट्रिक स्कूटी तो वो बोलते होंगे
जी बिल्कुल, वो बोलते हैं भाई आपके तो सात हज़ार रुपये महीने के बच रहे हैं, मेरे को भी बचाना है इसलिए।
ये मतलब कंफर्टेबल रहता है।
जी जी।
मतलब ऐसी कोई डर वाली बात नहीं होती कि भाई इलेक्ट्रिक लोगों के मन में डर बैठा हुआ ना, ऐसी कोई डर वाली बात नहीं कि भाई ले लें और परेशानी हुई हो पछताएं, ऐसा कुछ नहीं है।
नहीं सर। नहीं नहीं सर ऐसा कुछ जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
मतलब बिंदास बंदा चला सकता है, कोई दिक्कत वाली बात। अभी अपने परिवार में एक ही आप ही के पास स्कूटी है इलेक्ट्रिक या फिर और भी है?
जी इलेक् जी इलेक्ट्रिक मेरे पास अभी एक ही है।
अभी फिलहाल है।
जी।
अभी लेने का विचार है आगे इलेक्ट्रिक स्कूटी का?
जी इसको मैं अभी सात आठ महीने और चलाऊँगा, ये घर में दे दूँगा, एक दूसरे नहीं ले लूँगा फिर।
अरे क्या बात है, मतलब नहीं लेने का पूरा पूरा विचार हो रहा है।
जी जी बिल्कुल सर। सर पेट्रोल के पैसों में ही आ रही है ना अपन, मैं पंद्रह महीने चलाऊँगा तो पेट्रोल के पैसे में स्कूटर मेरा फ्री है।
शोरूम जाके अपना, मतलब एक तरह से ये क्या देखा जाए तो अगर ये इन्होंने ये पंद्रह महीने स्कूटी चलाई तो जो इनकी पेमेंट है वो फ्री हो जाएगी, क्योंकि पेट्रोल का पैसा बच रहा है।
जी बिल्कुल।
ये भी एक बहुत अच्छी बात है।
जी जी जी।
क्योंकि भाई देखो, मेरा भी मन था एक इलेक्ट्रिक स्कूटी के ऑनर का रिव्यू करना, और ये बहुत ज़्यादा जरूरी होता है एक ऑटोमोबाइल के यूट्यूब चैनल पर आना। ठीक है भाई, अगर बात की जाए इस स्कूटी की, सर मैं आपसे छोटी सी एक लास्ट क्वेश्चन ये पूछना चाहूँगा, अगर आप इसे फीडबैक के तौर पर देना चाहो तो फाइव स्टार में से कितने स्टार देना चाहोगे?
सर पूरे के पूरे मेरी तरफ से तो।
पूरे के पूरे पाँच स्टार देना चाहेंगे।
जी जी
क्या बात है, ये सुन के मुझे बहुत अच्छा लगा और बहुत अच्छा लगा सर जितेंद्र जी की स्माइल बहुत प्यारी है और जो गाड़ी है ये इन्होंने बहुत केयरिंग कर रखी है, काफ़ी ज़्यादा साफ सफाई रखते हैं जिस हिसाब से कंडीशन है। ग्यारह हज़ार किलोमीटर के बाद भी कंडीशन बहुत ही ज़्यादा प्यारी है। जैसे ग्यारह हज़ार किलोमीटर चल चुकी है, ब्रेकसू व्रेकसू आज तक भी खराब हुए हैं इसके नहीं हुए अभी तक,
नहीं सर अभी तक तो कुछ भी चेंज करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ी।
मतलब ब्रेकसू व्रेकसू कुछ भी चेंज कराने की जरूरत नहीं पड़ी है।
अभी तक कंपनी की तरफ से सर्विस में जो फ्री मिल रहा है वही करके दे रहे हैं, मैंने एक रुपये भी लगाया नहीं।
अरे क्या बात है, कंपनी का पूरा पूरा फायदा उठा रहे हो।
जी जी बिल्कुल।
बहुत अच्छा लगा जितेंद्र जी, आप आए, आपने हमें टाइम दिया और हमारी ऑडियंस को लेकर बहुत सारे सवाल थे जो आपने क्लियर करे, तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ इस चीज़ का। आपकी स्कूटी हमेशा ऐसी चलती रहे।
जी।
और पब्लिक को आपको कहना चाहोगे कि अगर आपको कोई मैसेज देना हो इस इलेक्ट्रिक और पेट्रोल की स्कूटी को लेकर, क्योंकि हमारी भारत सरकार जो है वो पेट्रोल पे बहुत ज़्यादा नहीं जा रही है, अब इलेक्ट्रिक पे जा रही है, तो पब्लिक को कोई मैसेज देना चाहोगे सर अपनी तरफ से आप?
जी जी। सर जी बिल्कुल सर, ईवी लेना चाहिए अभी, और सरकार की तरफ से इस पर सब्सिडी भी है, वो भी बहुत सारे वो भी सब लोगों को मिल रही है।
अच्छा, सब्सिडी भी है। अरे क्या बात है, मतलब गवर्नमेंट जो है वो सब्सिडी, यानी कि गवर्नमेंट आपको पुश कर रही है, सब्सिडी भी देंगे और आपके पैसे भी बचेंगे और पेट्रोल का पैसा भी बचेगा, तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है।
जी। जी। जी जी जी। जी।
अगर मैं पर्सनल अपना एक्सपीरियंस दूँ तो मैं खुद एक इलेक्ट्रिक स्कूटी लेने की सोच रहा हूँ। सर को देख के तो मुझे ऐसा लग रहा है प्योर ईवी ही मुझे लेनी चाहिए, कि देखते हैं, विचार करते हैं इस पर। और एक नेक्स्ट वीडियो में अगर मैंने बाइक या स्कूटी परचेस करी या बाइक परचेस करी तो मैं आपके साथ एक डिलीवरी की वीडियो जरूर शेयर करूँगा। और मिलता हूँ आपसे next time sir, thank you so much.
जी thank you.